बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my kitchen. मैं हूँ Chef Ruby. आप लोगों के लिए बहुत ही डिलीशियस से pizza stick recipe लेकर आई हूँ। pizza स्टिक होगी ना, इसकी डो जो है बहुत ही सॉफ्ट होगी। आप इसे अपनी किसी भी वन डिश पार्टी के लिए बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोग इसका बाइट खाएंगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। ये आउट ऑफ दिस वर्ल्ड है, ये बहुत ही अमेजिंग है। चलिए आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने मिल्क लिया है हाफ़ कप और हाफ़ कप ही मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये शुगर है वन फोर टी स्पून, सॉल्ट है वन फोर टी स्पून, ईस्ट है वन टेबल स्पून। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और साइड पे रख देंगे। देखिए जी, मैंने मैदा लिया है, ये मैंने छान लिया था। अब ये आधा किलो मैदा है। इसमें मैंने ऐड की है दही टू टेबल स्पून, एक अंडा ऐड किया है इसमें। इन चीज़ों चीज़ों को आपने मिक्स करना है। इसमें जो हमने मिक्सचर बना के रखा था ना, इसमें इस पॉइंट पे हम वो ऐड कर देंगे। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हस्बे ज़रूरत ना हम इसमें पानी लेंगे। पानी की मैं आपको कोई क्वांटिटी नहीं बताऊंगी क्योंकि आपने इसमें हस्बे ज़रूरत पानी लेना है कि एक डो सॉफ्ट सी बन के तैयार हो जाए। जैसा कि आप आटे के लिए लेते हैं ना। अब इस पॉइंट पे आपने टू टेबल स्पून इसमें ऑयल ऐड करना है। अच्छी तरीके से आपने इसे स्ट्रेच करना है। देखिए एक सॉफ्ट सी डो बनकर तैयार हो गई है। बोल में मैंने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दिया था। अब हम इसे ढक के रखेंगे एक घंटे के लिए। अगर सर्दी है तो आप इसे दो घंटे भी प्रूफ होने के लिए रख सकते हैं और अगर गर्मी है तो ये एक घंटे से भी पहले प्रूफ हो जाती है।
देखिए, डेढ़ घंटा लगा था, ये प्रूफ हो चुके हैं क्योंकि अभी सर्दी है। देखिए कितनी अच्छी प्रूफ हुई है ये। इसको अब हमने पंच कर दिया ताकि इसकी एयर निकल जाए। अब हम इसे काउंटर पे रख के ना रेक्टेंगल शेप में ना आपने इसे बेल लेना है। देखिए, साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम इसे हाफ में ना कट करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल हाफ में से इसे देखें इस तरीके से आपने कट करना है। अब इस तरह से इसे देखें लंबाई में आपने स्टिक पे कट करना है ऐसे दो दो, और ये आप अपनी मर्ज़ी से स्टिक में ले सकते हैं, दो दो या तीन तीन इंचेस के बराबर आप स्टिक को लंबा लंबा काट लें। देखिए ये मैंने कट कर ली थी, मैंने ग्रीस करा पहले बटर पेपर लगा के ऑयल से ग्रीस कर दिया था। स्टिक इस पे रखी है, अब इसे एक फोक की मदद से इस पर निशान लगाएंगे। अब हम इसे आधे घंटे के लिए ना रख देंगे। इतनी देर में हम चिकन चंक्स तैयार कर लेते हैं। टू टेबल स्पून मैंने इसमें ऑयल ऐड करना है। इसमें हम चिकन चंक्स डालेंगे। चिकन के मैंने छोटे छोटे पीसेस लिए हैं, ये टू फिफ्टी ग्राम है, यानी कि एक पाव चिकन है ये। देखिए इसमें मैं ऐड करूँगी वन टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट, यानी कि अदरक लहसुन का paste. Red chilli powder one four teaspoon, red chilli flakes one four teaspoon, salt one four teaspoon, garam masala one eight teaspoon.
थोड़ा सा मैंने ओरिगेनो ऐड किया था इसमें। ये चाइनीज़ नमक है, ये इसमें मैंने ऐड कर दिया था। हल्दी पाउडर था वन फोर टी स्पून चाइनीज़ नमक भी हाफ़ टी स्पून था। देखिए चिकन चंक्स तो हमारे रेडी हो चुके हैं। हमने इसे फिफ्टी परसेंट जो है ना हमने इसे कुक करना है। देखिए आधा घंटा गुजर चुका है। अब मैं इसे अंडे से ग्रीस करूँगी। स्टिक्स देखें आधे घंटे बाद ही देखें डबल हो गई थी। अच्छे से ना आपने इसे इस पॉइंट पे अंडे से ग्रीस करना है। इसे ना हम 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए हमने इसे बेक करना है। स्टिक बेक हो रही है जब तक हम एक मज़ेदार सा मिक्सचर बनाएंगे। इसमें मैं ऐड करूँगी salt one eight teaspoon, sugar powder one eight teaspoon, oregano one eight teaspoon, garlic powder one eight teaspoon, red chilli flakes one eight teaspoon. अच्छे तरीके से ना आपने इसे मिक्स कर लेना है। देखिए हमारी जो स्टिक है ना वो बेक हो चुकी है, बहुत ही सॉफ्ट बनकर ये तैयार हुई है। अब इसमें हम ना मोज़रेला एंड चटर चीज़ जो है ना इसे ऐड करेंगे इस तरीके से। देखें देखिए सब स्टिक पे मैंने चीज़ लगा दी है। अब चिकन चंक्स जो हमने रेडी किए थे ना वो इस पे इस तरीके से आपने रख देने हैं। अपने टेस्ट के हिसाब से चिकन चंक्स आप रख सकते हैं, ज़्यादा या कम। अब देखें जो हमने मिक्सचर तैयार किया था ना ये इसके ऊपर आप छिड़क दें।
देखिए पिज़्ज़ा स्टिक जो है ना हमारी रेडी हो चुकी है। इसे सिर्फ मैंने 10 मिनट के लिए बेक किया था दोबारा, तक हमारी चीज़ मेल्ट ना हो जाए। ये देखिए माशाल्लाह से कितने अमेजिंग बनकर तैयार हुए हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही डिलीशियस से बनकर तैयार हुए हैं। ये पार्टी के लिए बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, आप इसे ज़रूर तैयार कीजिएगा। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं और जो मिक्सचर मैंने बनाया था ना वो बहुत ही अमेजिंग था। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।